नमस्कार आप देख रहे हैं दाफैक्ट इंडियार में हूँ आपकी साथ पूजा रादवन प्रदेश में इन दिनों हीट स्टोक से लोगों की सिहत खराब हो रही है इससे एक मरीज की मौद भी हाल ही में हुई है जिकित्सा विभाग ने आकड़े जारी करके इसकी पूश्टी भी की है जिकित्सा विभाग के अधिकारियों ने जानकर दिया है कि आकड़ों के नुसार प्रदेश में एक मार्च तक 90,386 लोग एलाज के लिए सरकारी सिवा की इमर्जन्सी में पहुँचे थे उन मेंसे 2,809 मरीज हीट स्टोक से ग्रस थी हीट स्टोक की वज़े से आज में जुले की रूपंगर निवासी की एक मरीज की मौद भी हो गई है और इसके साथ ही खबरों के नुसार ये भी आपको बता दे कि अब तक गर्मी के वज़े से 19 लोगों की जान जा चुकी है और अब राजिस्तान में गर्मी का दौर कम होने का नाम नहीं ले रहा है दुपैर होते ही जनबासी घरों में दुबकने के लिए मजबूर हो जाते हैं हाला दिये हैं कि मरुधरा में इस बार गर्मी ने सारे रिकॉर्ड तोर दिये हैं नोतोपार में पश्चिमी राजिस्तान में फौलावदी में पारा 49 डिगरी के पार पहुँच गया तो वहीं इस सटे बार्बेर और जैसलबेर में भी तापमान 48 डिगरी के पार चुला गया वहीं मौसम विभाग की ताजा जो अनकारी की मताबिक अभी 2-3 दिन तक राजिस्तान में जान लेवा गर्मी से राहप नहीं मिलने वाली है प्रदेश की चार्ज ले जिनमें जोतपूर, उदैपर पाली और भूदी न तेज हमाई की साथ हलकी बूंदाबादी तो हुई थी जिससे प्रचन्ट गर्मी में लोगों निराहप महसूस की लेकिन ये जादा देर तक नहीं चला राजिस्तान के मौसम विभाग की जोयपूर के इंद्री ने वैज्जानिक ने ये बताया है कि आगामी 48 घंटों में विकाने जोयपूर भरतपूर कोटा संभाग की कुछ भागों में अधिक्तम तापमान एक से दो डिगरी तक बढ़ने की आसार है उन्होंने ये भी जानकारी दी है कि आने वाली 2-3 दिनों तक प्रदेश में गर्मी का पारा और जादा चड़ेगा लेकिन 29 मई से राजिये की कुछ हिस्तों में अधिक्तम तापमान 2-3 डिगरी सेल्सेस की गिरावट होने की भी संभावना है मानसून को लेकर भारती मौसम विवात की ताजा जानकारी के मताविक दक्षिन परच्ची मानसून के एक जून तक केरल पहुँचने की उम्वीद है हलांकि राजिस्तान को अभी इसके लिए और ज्यादा इंतिजार करना होगा आमतोर पर मरुधरा में मानसून 25 जून तक दक्षिन पूर्वी राजिस्तान में एंट्री कर लेता है और पूरे राजजी को कवर करने में आप जुलाई तक का समय लग जाता है आपको बदा दे कि पिछले साल के हिसाब से देखा जाए तो अभी लोगों को तकरीबन 20 दिन और गर्म मौसम और लूग के थपेड़ों से निजात नहीं मिलने वाली है यदि पिछले साल के समय के अनुसार मानसून ने इस बार भी सही समय पर राजिस्तान में दस तक दी तो केवल कभी कबार होने वाले मानसूनी बारिश से ही राजिस्ताने को अईस्थाई तोर पर रहात मिलेगी और इसे के साथ अंदाजा ये लगाया जा रहा है कि गर्मी के प्रकुप से सही राहत जून के आखिर से पहले नहीं मिलने वाली है जब तक मानसून पूरी ताकत से राजिस्तान में नहीं आ जाता तब तक गर्मी सिराहत नहीं मिलेगी गर्मी को देखते हो राजिस्तान के मुख्य मतरी वजनलाल शर्मा ने भी एक कदम आगे बढ़ाते हो पक्षो और जीव जन्तू के लिए भी लोगों से पाने की विवस्ता करने की अपिल की है